जिसका तुम्हें था इंतजार वो घड़ी आ गई आ गई। So finally I am here with my certified copies video of C A final exam. हाँ हाँ पता है, I am very terrible with my singing, but here I am. इस वीडियो में हम एकदम डिटेल में बात करने वाले हैं मेरी Certified Copies के बारे में, कैसे मैंने पचानवे Supplementaries भरी थी। हाँ हाँ चौरानवे टू बी प्रिसाइज, आपको पता चल जाएगा क्या कौन कौन से सब्जेक्ट में मैंने कितने Supplementaries ली है। ICAI अल्टरनेटिव आंसर्स में मार्क्स देता है कि नहीं देता, इस बार ICAI ने ग्रेस ग्रेस मार्क्स कितना दिया था, कौन से सब्जेक्ट में कितना दिया था, हर एक सब्जेक्ट का थोड़ा थोड़ा सा ओवरव्यू, पंद्रह मिनट्स को कैसे प्लान करते हैं, कैसे एग्जीक्यूट करते हैं, उसके बाद तीन घंटे होते हैं उसको कैसे प्लान करते हैं, कैसे एग्जीक्यूट करते हैं, क्या टाइम अलॉटमेंट होना चाहिए पर क्वेश्चन, क्या सीक्वेंस होना चाहिए, कैसे न्यू क्वेश्चंस को अप्रोच करना है, मार्किंग स्कीम क्या होती है ICAI की, and last but not the least quality versus quantity, कि आपको ज्यादा लिखना है या आपको क्वालिटी में लिखना है। तो ये सारी चीजें मैं एकदम डिटेल में कवर करने वाला हूं इस Certified Copies के वीडियो में। तो ये हो सकता है वीडियो थोड़ा बड़ा हो, but you do see it, क्योंकि इसमें बहुत सारे छोटे छोटे इंसाइट्स है जो आपको बहुत ज्यादा हेल्प करेंगे अच्छे मार्क्स स्कोर करने में। एंड जो भी मैंने एक्सपेरिमेंट्स किए थे अपनी Certified Copies के साथ, जैसे कि अल्टरनेटिव आंसर्स लिखना, सो, मैंने हर एक सब्जेक्ट में ऑलमोस्ट कोई ना कोई क्वेश्चन जो है उसका अल्टरनेटिव लिखा हुआ है, जिसका मुझे ऑब्वियसली अल्टरनेटिव लगता था कि इसका ये भी हो सकता है, इसका ये भी हो सकता है, बट ICAI भी चालाक है तो उसने मुझे अल्टरनेटिव के मार्क्स दिए या नहीं दिए, कौन से क्वेश्चन में दिए, कौन से क्वेश्चन में नहीं दिए। जो मैंने इतने सारे गैप्स छोड़े थे अपने हर एक वर्ड के बीच ताकि मैं उसको बहुत बड़ा बड़ा दिखा सकूं, पचानवे Supplementaries भर सकूं, वो मेरे काम आया कि नहीं आया। सो ये सारी चीजें हम डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में। So let's start. सबसे पहले हम बात करेंगे पंद्रह मिनट के रीडिंग टाइम में कि पंद्रह मिनट का रीडिंग टाइम आपको कैसे यूटिलाइज करना है। तो सबसे पहले मैं आपको बात बता दूं, आपको शौक ना हो एग्जाम सेंटर जाने के बाद कि आपको एमसीक्यू का पेपर जो है वो दो बजे के बाद ही मिलता है, आपको वो रीडिंग टाइम के टाइम पे नहीं मिलता है पंद्रह मिनट का जो भी होता है उसमें। तो ये आप दिमाग में ऐसे बैठ के मत जाइए, कोई कोई सोच रहे होंगे अरे मैं पंद्रह मिनट सबसे पहले मैं एमसीक्यू उठा लूंगा और पंद्रह मिनट में सारे देख लूंगा कहाँ कहाँ करने हैं, और जैसे ही मेरे पास टाइम जैसे दो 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 बजना शुरू होगा वैसे ही मैं सारे क्वेश्चन मार्क मतलब एमसीक्यूज मार्क टिक करने लग जाऊंगा। ऐसा नहीं होगा, आपको दो बजे के बाद ही आपके क्वेश्चन पेपर के साथ ही आपको एमसीक्यू का पेपर भी मिलेगा। तो पंद्रह मिनट में आपको एमसीक्यू पेपर मिलेगा नहीं। दूसरा, आपको question one for obvious reasons करना ही नहीं, क्योंकि आपको पढ़ना ही नहीं है, क्योंकि वो क्वेश्चन वन आपको करना ही करना है किसी भी हालत में। तो क्वेश्चन वन पढ़ने का सच कोई मतलब नहीं बनता फर्स्ट आपके जो भी पंद्रह मिनट है उसमें। एंड सीक्वेंस क्या रखना है, हमेशा कोशिश करो कि लास्ट से फर्स्ट की तरफ जाओ जब भी आप रीडिंग टाइम में पढ़ रहे हो, क्योंकि होता ही है ना, ICAI भी थोड़ा चालाक है, उनको ही पता है कि भाई क्या माइंडसेट रहता है बच्चों का। तो वो क्या करते हैं कि स्टार्टिंग के जो दो तीन सेकंड थर्ड क्वेश्चन होते हैं, फर्स्ट तो ऑब्वियसली अपने को पढ़ना नहीं है, तो सेकंड और थर्ड क्वेश्चन जो है ना वो बहुत थोड़े कंपैरेटिवली थोड़े लेंदी बनाते हैं, मतलब लिखते टाइम जो क्वेश्चन होते हैं बड़े बड़े लगते हैं। तो रीडिंग टाइम अगर आप सेकंड थर्ड से शुरू करोगे तो आपका मेजोरिटी ऑफ the time वहीं लग जाएगा और आप फोर्थ फिफ्थ सिक्स तक पहुंच ही नहीं पाओगे। सो, अगर आप सिक्स में देखोगे ना, सिक्स में यूजुअली हर पेपर में ऐसा होता है कि सिक्स में यूजुअली पांच मार्क के चार चार क्वेश्चन, मतलब अभी थोड़ा बहुत डिफरेंस, मतलब अभी तो थोड़ा चेंज हो गया क्योंकि सब क्वेश्चन फोर्टीन मार्क्स के, लेकिन यूजुअली मतलब वो क्वेश्चन छोटे होते हैं और थोड़े टू the point होते हैं या फिर थियोरी क्वेश्चन होते हैं मोस्टली। डीटीआईडी में तो थियोरी क्वेश्चन ही होते हैं। तो यही सजेशन रहेगा कि सबसे पहले आप लास्ट से फर्स्ट करना शुरू करो एंड आपको पेपर स्कीम करना है, बहुत अच्छे से रीड नहीं करना है, डिटेल्स अभी आपको नोट डाउन नहीं करना है, लेकिन आपको बस अपना सीक्वेंस डिसाइड करना है। आपका फिफ्टीन मिनट्स में आपका जो मेन टारगेट होता है वो होता है कि आपको सीक्वेंस डिसाइड करना है कि आप कैसे उस पेपर को प्रोसीड करने वाले हो। सो बेसिकली आपको हर एक क्वेश्चन के बाद लिख देना है कि आपको ये क्वेश्चन आता है कि नहीं आता है। बहुत अच्छे से आता है तो आपका पहला वो क्वेश्चन होना चाहिए, और अगर आपको बहुत अच्छे से नहीं आ रहा, थोड़ा बहुत एक दो पॉइंट में आपको डिफरेंस आ रहा है तो आपको सेकंड या थर्ड क्वेश्चन रख सकते हो। और जो क्वेश्चन आपको समझ में ही नहीं आ रहा उसको तो छोड़ना ही है, और उसके अलावा कोई क्वेश्चन है जो आपको और नहीं आ रहा या फिर बहुत लीस्ट आ रहा है बाकी सबसे, तो उसको आपको सबसे लास्ट रखना है। सो, ये मैंने आपको थ्री थ्री आवर्स में क्या करना है उसकी भी स्ट्रैटेजी बता दी कि आपको सीक्वेंस वाइज ऐसे रखना है कि आपको सबसे पहले छोटा और ईजी क्वेश्चन रखना है, उसके बाद बड़ा लेकिन इजी क्वेश्चन, उसके बाद थोड़ा टफ लेकिन स्मॉल क्वेश्चन, उसके बाद टफेस्ट और बड़ा क्वेश्चन। मतलब बेसिकली आपको अपना कॉन्फिडेंस बिल्ड करते रहना इन सब चीजों में। मतलब अगर आपने पहले ही कोई बड़ा क्वेश्चन ले लिया फिर थोड़ा टफ क्वेश्चन लिया जो आपके लिए ट्रिकी है, तो आपका पूरा ध्यान उधर चला जाएगा, आपका पूरा माइंड खराब हो जाएगा कि आपको ये क्वेश्चन क्यों नहीं आ रहा है। सो, अगर किसी भी पॉइंट, हाँ एक और चीज है, अगर किसी भी पॉइंट पे आपको ऐसा लगता है कि आपने इजी क्वेश्चन समझ के क्वेश्चन उठाया था लेकिन आपको लग रहा है नहीं अब वो टफ है, कोई एक पॉइंट था जो आपने मिस कर दिया था जिसकी वजह से आपको लग रहा है टफ है, उसके लिए बहुत टाइम जाने वाला है, उसको छोड़ दो। सो uh, so, मैंने यही किया था। मैंने मैंने मेरे मेरे साथ ऐसा तीन चार सब्जेक्ट में ऐसा हुआ था कि कोई क्वेश्चन उठाया, उसके बाद मुझे लगा नहीं नहीं ये क्वेश्चन बहुत बड़ा है या फिर ये बहुत ट्रिकी क्वेश्चन है, तो मैंने वो क्वेश्चन छोड़ दिया, उसके लिए स्पेसेस छोड़ दी एंड then मैंने दूसरा क्वेश्चन शुरू किया। सो ये छोड़ना is the biggest decision, biggest and important decision जो आपको उसी टाइम लेना है और उसी उतनी ही जल्दी में लेना है, क्योंकि अगर आप उस क्वेश्चन पे लग गए और पूरा एकदम जिद करके बैठ गए नहीं नहीं ये क्वेश्चन ही सॉल्व करूंगा मैं, उसके बाद ही कोई क्वेश्चन पे जाऊंगा, तो आप बहुत बुरा फंसोगे उस जाल में। सो, कोशिश यही करो कि आप छोटा क्वेश्चन लो और इजी क्वेश्चन सबसे पहले करो। So this should be your sequence. Now सबसे पहले कैसे करना है आपको, अब सारे क्वेश्चंस में, सारे सब्जेक्ट्स में एमसीक्यूज है, तो सबसे पहले आपको जो है दो तीन डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन कर लो जो आपने अच्छे से बना के रखे होंगे, जो आपको अच्छे से आते होंगे। अब ये डिस्क्रिप्टिव क्यों करने के लिए बोल रहा हूँ, पहले एमसीक्यू क्यों नहीं बोल रहा, क्योंकि आपने पंद्रह मिनट वो डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन सारे पढ़ लिए तो आपके थोड़ा बहुत माइंड में फ्रेश है कि भाई ये क्वेश्चन इस रिलेटेड है। अगर आपने बीच में एमसीक्यू कर लिया ना, मतलब अगर आपने पहले ही एमसीक्यू कर लिया तो पंद्रह मिनट आपके वेस्ट हो जाएंगे, क्योंकि आपको वापस सारे क्वेश्चन पढ़ने पड़ेंगे एक बार, मतलब जब आप क्वेश्चन सॉल्व कर रहे होंगे तब। So this is the point कि आप पहले दो तीन डिस्क्रिप्टिव जो आपके इजी हैं, जो छोटे हैं, वो कर लो, जो उसके बाद आप एमसीक्यू करो ताकि एमसीक्यू के लिए आपके पास सफिशिएंट टाइम मिले। एमसीक्यू सबसे लास्ट में मत रखना, नहीं तो भाई बहुत जल्दी जल्दी कर लोगे तो एमसीक्यू में स्कोरिंग होता है वो, क्योंकि इसमें एक टिक लगाना पड़ता है, उसके दो मार्क आपको मिल सकते हैं या नहीं भी मिल सकते। सो स्कोरिंग होता है कंपेयर टू डिस्क्रिप्टिव, तो आपको एमसीक्यू बीच में रखना है एंड then आपके दो तीन डिस्क्रिप्टिव, और लास्ट में this is the, मतलब जग जाहिर है, सबको पता है, लास्ट में हमको क्वेश्चन नंबर वन करना होता है। ये लिख के रख लो, कहीं भी दिमाग में बिठा के रख लो, लास्ट में क्वेश्चन नंबर वन करना होता है, क्योंकि उसमें पूरे मार्क आना बहुत मुश्किल है एंड पूरा कर पाना, उस क्वेश्चन को ही पूरा कर पाना बहुत मुश्किल है क्योंकि थोड़ा बड़ा क्वेश्चन होता है obviously. So this was this was all the sequence that I followed, और this was the start this was my strategy for fifteen minutes and three hours. अब अगर मैं टाइम अलॉटमेंट की बात करूं कि आप कितने मार्क्स के लिए आपको कितना टाइम अलॉट करना है, तो मुझे जो वो लोग बोलते हैं ना कि भाई हंड्रेड मार्क्स का पेपर होता है, one eighty hours one eighty minutes मिलते हैं अपने को, तो पर मार्क आपके पास से वन पॉइंट एट मिनट्स से, मेरे को ये फिलोसॉफी समझ में ही नहीं आती है। ये ये फिलोसॉफी मुझे मुझे बिल्कुल भी प्रैक्टिकल नहीं लगती है। क्यों, मैं आपको बताता हूँ। So basically I C A I has this thing, ये मैंने हर पेपर में हर सब्जेक्ट में देखा है कि कुछ क्वेश्चंस वो टफ देते हैं, कुछ क्वेश्चंस वो इजी देते हैं, कुछ क्वेश्चन के एक पार्ट वो इजी देंगे, कुछ क्वेश्चन का एक वो, उसका ही दूसरा पार्ट आपको वो टफ दे देंगे। सो, जो क्वेश्चंस इजी होते हैं वो आपसे जल्दी हो जाएंगे, जो क्वेश्चन टफ होंगे वो आपसे लेट होंगे। सो, ये फिलोसॉफी मत रखना कि आपको हर एक मार्क के लिए वन पॉइंट एट मिनट्स देना है, किसी में आपको कम टाइम लगेगा, किसी में आपको ज्यादा टाइम लगेगा, ओवरऑल आपको देखना है। So what my strategy was कि अगर मैं पहले दो तीन डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन जो मैंने सिलेक्ट किए उसमें मुझे पता है कि यार आ, मतलब मैंने ये छोटे समझ के इजी समझ के दिए, तो मैं मेरी स्ट्रैटेजी होती थी मैं क्वेश्चन वाइज टाइम रखता था कि मेरा फर्स्ट क्वेश्चन मतलब जो फोर्टीन मार्क्स का होगा वो मेरे को आ, मतलब हर क्वेश्चन जो फोर्टीन फोर्टीन मार्क्स के वो मुझे twenty five twenty five minutes में करने हैं, एंड जो एमसीक्यूज है वो थर्टी मार्क्स से होते हैं वो भी मुझे ट्वेंटी फाइव मिनट्स में ही करने हैं। So that was my strategy. हमेशा अपनी वॉच जो है वो आपके सामने होनी चाहिए, ठीक है, आपके सामने एकदम वॉच आपकी होनी चाहिए और आपको टाइम दिखते रहना चाहिए, हर हर मिनट आपको वॉच दिखती रहनी चाहिए कि अच्छा ये टाइम निकल गया, और आपको शुरू से ही जो है वो अपनी स्पीड जो है वो बढ़ा के रखनी पड़ेगी इसके लिए। अगर आपने स्पीड अच्छे से नहीं बढ़ा के रखी, आपने बहुत शुरू में स्लो लिखा, फिर धीरे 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 करके बढ़ाते गए, तो ये आपका ये आपको मॉक टेस्ट में पता चलेगा। अगर आप मॉक टेस्ट दे दोगे जो देनी चाहिए आपको, मॉक टेस्ट में आपको सारी गलतियां पता चलेगी जो आप करने वाले हो। सो आपको स्पीड जो है वो फर्स्ट मिनट से बढ़ा के रखनी है एंड आपके वॉच आपके सामने होनी चाहिए एंड ट्वेंटी फाइव मिनट्स आपको टारगेट रखना है कि ट्वेंटी फाइव मिनट्स तक आपको एक क्वेश्चन को देना, उससे ज्यादा नहीं देना है। ऐसे करके अगर आप ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन को आपने पांच वो दिया, पांच पांच क्वेश्चन है आपने ट्वेंटी फाइव मिनट्स दिया, प्लस एमसीक्यूज को आपने अपना क्या बोलते हैं ट्वेंटी फाइव मिनट्स दिया, तो आपके पास लास्ट में तीन घंटे में ट्वेंटी फाइव मिनट्स बच गए, पांच पांच मिनट हर क्वेश्चन में बचा के आपके पास around around half an hour बच गया। तो वो हाफ एन आवर आपको लास्ट के जो क्वेश्चंस होते हैं जो ट्वेंटी फाइव मिनट्स में नहीं हो सकते, आप बोलोगे फर्स्ट क्वेश्चन भी नहीं हो सकते ट्वेंटी फाइव मिनट में, लेकिन हो सकते हैं अगर आप थोड़ा जल्दी करो, शुरू से ही स्पीड मेंटेन कर करो, क्योंकि वो छोटे क्वेश्चन है और अब आपको आते ईजी है आपके लिए क्वेश्चन बेसिकली वो जो आप थोड़ा मैनेज कर सकते हो। सो, उन क्वेश्चन में आपको ट्राई करना है कि आपको ट्वेंटी फाइव मिनट्स में कवर करो, ताकि जो बाकी क्वेश्चंस बचे हैं जिनमें आपको थोड़ा टाइम लगा सोचने में वो कवर अप हो जाए। So basically this was my strategy कि ट्वेंटी फाइव मिनट्स तक अगर हो रहा है तो हो रहा है, अगर नहीं हो रहा है, और इसमें एक और चीज आती है, अगर नहीं हो रहा है आपको लग रहा है कि ठीक है मैं एक दो मिनट ज्यादा डाल के मैं इसको कवर कर सकता हूँ, खत्म कर सकता हूँ, तो कर लो, उससे ज्यादा टाइम नहीं, मतलब पांच मिनट डालने का तो कोई सेंस नहीं बनता मेरे ख्याल से, उसके लिए आप जगह छोड़ दो, आप उसके बाद वापस आ जाना, लेकिन पांच से ज्यादा टाइम आप मत डालो किसी भी क्वेश्चन पे। बेसिकली आधा घंटा is the max, twenty five minutes आपका टाइम लेके रखो, आधा घंटा is the max, आधा घंटे के ज्यादा आपको किसी भी क्वेश्चन पे देना ही नहीं है।
मूव ऑन कर जाओ, बाद में और देखेंगे, अगर उसको अगर हमको कोई और क्वेश्चन नहीं आ रहा होगा, समझ में ही नहीं आ रहा होगा तो हम वो क्वेश्चन कर लेंगे, या फिर बाद में टाइम बचेगा तो हम कर लेंगे, लेकिन उससे ज्यादा आप टाइम किसी भी क्वेश्चन पे मत दो। ये आपके एक फर्म डिसीजन लेना है आपको। अब आते हैं पचानवे Supplementaries पे कि मैंने पचानवे Supplementaries कैसे ली, मैंने क्या लिखा, कैसे लिखा, कितना बड़ा बड़ा लिखा, कितना दूर दूर लिखा, तो वो सब आप मेरी Certified Copies जो लिंक में डिस्क्रिप्शन में लिंक है उसमें आपको मिल जाएगी, तो आप उसमें देख सकते हो। सो, उसमें बेसिकली अगर मैं इसमें Quality वर्सेस Quantity वाला पॉइंट बताऊं तो इसमें परफेक्ट बैठता है, मतलब this is the best example of quality versus quantity. So हुआ ये ना कि लॉ में आई uh, वाज मतलब मेरा law was very perfect according to me. मुझे लगता था कि लॉ मेरा सबसे बेस्ट सब्जेक्ट है, मतलब आठों सब्जेक्ट में से मेरे हिसाब से मेरे को अगर रेट करना होता तो law was the easiest and the best subject for me, क्योंकि मुझे लॉ में बहुत सारी चीजें बहुत अच्छे से आती थी। एंड मेरा ऐसा था कि अगर मुझे हाईएस्ट आ रहे किसी भी सब्जेक्ट में, मेरे जो हाईएस्ट पर्सनल हाईएस्ट होंगे वो लॉ में ही होंगे, ठीक है। एंड तो और लॉ में एक और बात थी कि मैंने हाईएस्ट नंबर ऑफ Supplementaries ली थी। <laughs> लॉ में मैंने पंद्रह नंबर ऑफ मतलब फिफ्टीन Supplementaries ली थी लॉ में, जो मेरी हाईएस्ट थी हर एक सब्जेक्ट के लिए। तो अलग अलग Supplementaries कितनी ली वो मैंने आप डिस्क्रिप्शन में देख लोगे, मैंने डिस्क्रिप्शन में लिख के रखा है मैंने कौन से सब्जेक्ट में कितनी Supplementaries ली, ये सब। आप मेरी Certified Copies देखोगे तो उसमें मैंने लिख रखा है कितनी वो एडिशनल शीट्स लिखी हुई है। सो लॉ में मैंने सबसे ज्यादा Supplementaries ली एंड आयरॉनिकली लॉ में मुझे सबसे कम मार्क्स मिले, my personal सबसे कम मार्क्स सिक्सटी टू मार्क्स, जो मैं बहुत बहुत ज्यादा डिसअपॉइंटेड था कि मुझे लॉ में इतने कम मार्क्स मिले। So you can see quantity is not equals to quality. And इसका एक और एग्जाम्पल है, <laughs> इसका एक और दूसरा एग्जाम्पल है कि जिसमें मैंने सबसे कम सप्लीमेंट्री ली, डी टी डायरेक्ट टैक्स, उसमें मैंने नौ Supplementaries ली थी क्योंकि उसमें मेरे पास ज्यादा लिखने के लिए था नहीं, जैसा मैंने एक अपने वीडियो में बोला था कि मेरे पास ज्यादा कुछ लिखने के लिए था नहीं, तो उसमें मुझे सबसे ज्यादा मार्क्स मिले अस्सी मार्क्स, मतलब मेरे पर्सनल हाईएस्ट मार्क्स है अस्सी मार्क्स जो मुझे डायरेक्ट टैक्स में मिले, जब मैंने नौ सप्लीमेंट्री, सबसे कम Supplementaries मेरी नौ है, उसके बीच में सारी अदर सब्जेक्ट्स की Supplementaries है, नौ डी टी फिफ्टीन लॉ। तो अब मैंने इतनी सारी Supplementaries कैसे ले ली, मैंने क्या कर लिया, वो सब मैं आपको थोड़ी देर में बताने वाला हूं। But the thing is quality is much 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 above than quantity. इससे ये बात प्रूव हो जाती है। Uh, मुझे नहीं पता मैंने लॉ में क्या लिखा था जिसकी वजह से उन्होंने मेरे मार्क्स काटे, डी टी में क्या लिखा था जिसकी वजह से उन्होंने मेरे मार्क्स दिए, बट इससे एक ही बात समझ में आती है मुझे, quality is much more important than quantity. अगर आप अस्सी पर, <laughs> ठीक है, ये थोड़ा कंट्रोवर्शियल पॉइंट है कि अगर आपने अस्सी मार्क्स का अटेम्प्ट किया लेकिन अच्छे से किया है, क्वालिटी के साथ किया है, I would consider it more better than attempting hundred marks लेकिन आपने क्वालिटी से सेक्रीफाइस कर लिया।
मुझे एटलीस्ट मेरा पेपर देख के, एटलीस्ट मेरे मार्क्स देख के मुझे ऐसा ही लग रहा है कि आपको Quality पे ज्यादा फोकस करना है, Quantity पे नहीं। अब आते हैं अल्टरनेटिव आंसर्स पे। तो अब मैं आपको कुछ एग्जाम्पल से दिखाता हूँ मेरी Certified Copies में कि मुझे कहाँ कहाँ पे अल्टरनेटिव आंसर के मार्क्स मिले हैं और कहाँ नहीं मिले, क्यों नहीं मिले, कैसे नहीं मिले, एग्जामिनर ने कैसे चेक किया अल्टरनेटिव आंसर्स को। सबसे ज्यादा शॉकिंग जो मुझे अल्टरनेटिव आंसर में लगा वो था डी टी का। So this is four A का सेकंड पार्ट। अगर आप क्वेश्चन पेपर देखोगे मेरे लिंक पे और ये मेरी Certified Copies आप देखोगे फोर ए का टू, जिसमें हमें टी डी एस का क्वेश्चन था ये one ninety four I A का। तो ये मैंने पूरा टी डी एस पहले तो समझा दिया क्या होता है, ये नहीं आ रहा था बीच में समझ में, तो मैंने काट के फिर वापस लिखा उसको। ये आप देख सकते हैं कि मैंने अंडरलाइन ये सब किया हुआ है, जो इंपॉर्टेंट है उसको ब्रैकेट में रखा हुआ है, सेक्शन नंबर्स ये सब, जो भी परसेंटेजेस है वो सब। तो ये तो आपको करना ही है ये सब, लेकिन जो एक्साइटिंग था वो ये था, मैंने यहाँ पे स्पेसिफिकली लिखा है कि ये अल्टरनेटिव वन है, और आ, दूसरा एक यहाँ पे मैंने एक अल्टरनेटिव वन दिया जिसमें मैंने वन परसेंट का डाला था टी डी एस की वन परसेंट हो सकता है टी डी एस, उसके हिसाब से क्या होना चाहिए वन परसेंट और फाइव परसेंट। तो ये मेरा राइट दिया है अल्टरनेटिव वन। और अल्टरनेटिव टू मैंने एक डाला था जिसमें मैंने जीरो पॉइंट वन परसेंट कर दिया था इसको, कि मैं मैं डाउट में था कि वन परसेंट हो गया जीरो पॉइंट वन परसेंट होगा, एंड ये टी डी एस में हमें डाउट में होता ही है, तो मैंने दोनों ही अल्टरनेटिव दे दिए। लेकिन लकीली एग्जामिनर ने मुझे जो है अल्टरनेटिव वन के बेसिस पे मार्क्स देके, इसको काट के अल्टरनेटिव वन बेसिस पे मार्क्स देके मुझे three out of three marks मिले हैं। सो यस, डी टी में अल्टरनेटिव के मार्क्स आपको मिलते हैं अगर आपने अल्टरनेटिव लिखा हो तो। This was just one example of alternative जो मैंने अल्टरनेटिव लिखा था। इसके ऐसे बहुत सारे एग्जांपल्स आपको मेरी Certified Copies में मिल जाएंगे। ये मैं उस हर एक एग्जांपल को बता के इस वीडियो को बड़ा नहीं करना चाह रहा, लेकिन आप जब मेरी Certified Copies को स्कैन करोगे, खुद पढ़ोगे, खुद देखोगे, तो आपको पता चलेगा कि मैंने कहाँ कहाँ और कहाँ कहाँ अल्टरनेटिव लिख के उसके अल्टरनेटिव आंसर भी लिखा है, और कहाँ पे ICAI ने एक्चुअली में चेक किया और कहाँ पे गलत कर दिया। ओवरव्यू अगर मैं आपको बताऊँ तो प्रैक्टिकल में they allow कि प्रैक्टिकल में आप F R, S F M, D T, I D T जो आपका होगा उसमें वो अलाउ करेंगे। अगर आपने अल्टरनेटिव लिखा हो, अगर आपका अल्टरनेटिव सही हो तो वो उसको चेक करेंगे। लेकिन अगर वो थियोरी में बात आती है तो थियोरी में वो थोड़ा मार्क्स नहीं देते हैं, now depends upon examiner as well. लेकिन ओवरव्यू मेरे ख्याल से ऐसा ही था, क्योंकि लॉ में मैंने एक दो अल्टरनेटिव लिखे थे और उन्होंने काट के ये लिखा था कि भाई this question has been answered above, so I am not checking it again, ऐसा करके कोई एक नोट उन्होंने डाला था जब मैंने दूसरा अल्टरनेटिव लिखा था। तो क्योंकि ऑब्वियसली यार ICAI बेवकूफ थोड़ी है कि आप अल्टरनेटिव लिखते जाओ आपको मार्क्स देते जाएंगे। So it works in practical, but theory में थोड़ा बहुत ये वर्क नहीं करता है अल्टरनेटिव लिखना। ग्रेस मार्क्स की अगर मैं बात करूं तो ICAI ने इस बार टोटल नाइन मार्क्स का ग्रेस दिया है, जो मेरे ख्याल से बहुत ज्यादा है। एफ आर में उन्होंने पांच मार्क का ग्रेस दिया है, ऑडिट में उन्होंने दो मार्क का ग्रेस दिया है, लॉ में उन्होंने दो मार्क का ग्रेस दिया है। सो ऐसे करके ICAI ने नौ मार्क का ग्रेस दिया है मुझे। अब ये थोड़ा बहुत डिफरेंस हो सकता है मेरे ख्याल से एक दो मार्क का हर एक स्टूडेंट के लिए, लेकिन ओवरऑल इतना ही ग्रेस, मतलब सबको एक टाइप का ग्रेस मिलता है, सबको शायद इतना ही ग्रेस मिला होगा। और बहुत बच्चों को डाउट रहता है कि सीक्वेंस क्या हमारे क्वेश्चंस का सीक्वेंस सेम होना चाहिए, जैसे one A one B one C, या फिर हमने वन ए वन सी फिर बी लिख दिया तो चलेगा क्या, क्या हमने वन ए वन सी लिख दिया फिर लास्ट में वन बी कर दिया तो चलेगा क्या। सो the thing is, आ, सबसे पहली बात तो ये कि अगर आप एक क्वेश्चन के आप एक क्वेश्चन आपने अटेम्प्ट किया तो वो सारे पार्ट्स आपको एक ही जगह अटेम्प्ट करने हैं, बाकी आप कुछ भी सीक्वेंस में करो। मतलब आप वन पहले वन सी कर सकते हो, फिर वन ए कर सकते हो, फिर वन बी कर सकते हो, वन बी कर सकते हो, वन सी कर सकते हो, वन ए कर सकते हो, ऐसा आप कर सकते हो। This is allowed. मतलब ये शायद ICAI ने खुद बोल के रखा है कि this is allowed, वो इंस्ट्रक्शंस होते हैं एग्जामिनर के लिए, तो वो अलाउड है। एक दूसरा मेरे साथ एक गलती हो गई थी जो मैं एस एफ एम में आपको Certified कॉपी में दिखाता हूँ मेरी। इसमें मेरा क्या हो गया था कि इसमें मेरा थर्ड सी मैं करना ही भूल गया था। थियरी क्वेश्चन था एक थर्ड सी, वो मैं करना ही भूल गया था, तो वो मैंने वहां पे नीचे लिख दिया थ्री सी एट लास्ट, ठीक है, ऐसे करके मैंने लिख दिया कि थ्री सी क्वेश्चन जो है वो एट लास्ट में है। फिर मैं नीचे नीचे लास्ट में मैंने थ्री सी क्वेश्चन कर दिया, एक्सपेक्टिंग कि यार काश वो चेक कर ले मेरा third C question. And I am grateful to examiner कि उसने थर्ड सी जो क्वेश्चन मैंने लास्ट में किया था सारे क्वेश्चंस करने के बाद वो उसने चेक कर लिया। So yes it is possible कि वो uh, अगर आपने दो uh, एक क्वेश्चन के दो पार्ट ऊपर किया और लास्ट में तीसरा पार्ट किया तो वो चेक हो जाए। But I guess it's depend on examiner as well कि अगर वो एग्जामिनर के डिस्क्रिप्शन पे होता है, अगर उसको चेक करना है तो वो करेगा, नहीं करना है तो नहीं करेगा, शायद ऐसा होता है, मुझे आइडिया नहीं, लेकिन हाँ मेरा चेक कर लिया था। तो अगर गलती से एग्जाम में आपके साथ ऐसी कोई गलती हो जाए कि आपने दो क्वेश्चन कर लिए फिर आप एक पार्ट भूल गए, तो आप लास्ट में कर सकते हो उसको विद अ प्रॉपर नोट कि आप लास्ट में देखो मैंने लास्ट में किया है, ऐसा करके। अब हम बात करते हैं कि how can we approach new question. जब आपने मतलब एकदम ही नया क्वेश्चन है जो आपने पढ़ा ही नहीं है, आपने आपने जो छोड़ा हुआ था, जो सी कैटेगरी जो बी कैटेगरी आपने छोड़ा हुआ था, जो भी चैप्टर्स छोड़े हुए थे, उससे वो क्वेश्चन आ गया, तो आप कैसे उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करोगे। तो ऐसा ऑब्वियसली मेरे साथ एफ आर में हुआ था। एफ आर में तो आप कह सकते हो हर एक क्वेश्चन नया ही था। तो अगर आप एफ आर की Certified Copies देखोगे तो उसमें आपको दिख जाएगा मैंने कैसे अप्रोच किया। But I would like to highlight audit. Audit में मैंने ऐसे दो क्वेश्चन थे मेरे पास जो Uh, मेरे हिसाब से मतलब मेरे को आते ही नहीं थे, मेरे को कोई आइडिया ही नहीं था कैसे करना है, कैसे उसको अटेम्प्ट करना है, क्या अप्रोच है, क्योंकि मैंने वो पढ़ा ही नहीं था। एंड uh, मैं आपको दिखाता हूँ मैंने उसको कैसे अप्रोच किया एंड कैसे मुझे उसके मार्क्स मिले और कितने मार्क्स मिले।
Two B five B question था, मैंने जिसको टू बी लिख दिया था। फिर लास्ट में पाँच मिनट मैंने चेक किया, अच्छा क्या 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 मैंने गलती करी, तो उसमें पता चला अच्छा मैंने यहाँ पे ये कर दिया, तो मैंने इसको काट के फिर फाइव बी किया। सो ये आपको पाँच मिनट तो आपको इसके लिए रखनी है, भले आपके कोई भी क्वेश्चन छूट जाए, लेकिन जो क्वेश्चन किया कम से कम वो तो सही जाना चाहिए, वो तो सही करेक्ट एग्जामिनर करे, उसके लिए था। तो फाइव बी का ये दिक्कत था ना कि ये क्वेश्चन था कुछ रिपोर्ट के बारे में कि ये सी ए टी को कैसे उसको रिपोर्ट करना चाहिए, क्या मैटर कंसिडर करने चाहिए, कुछ क्वालिटी रिव्यू रिपोर्ट का था। एंड ये मेरे ख्याल से मैंने तो कभी बुक में देखा नहीं, अगर देखा भी होगा तो मुझे याद नहीं था कि क्या करना है इसमें। तो मैंने है ना इसमें जो भी मुझे आता था, जितना भी मुझे पता था कि अच्छा क्या क्या क्वालिटी कंट्रोल रिव्यू रिपोर्ट में हो सकता है, वो सब कुछ मैंने लिख दिया। उसको एक एक चीज़ को मैंने अंडरलाइन कर दिया। इसमें आप देखोगे ये पांच मार्क का क्वेश्चन था जिसके मैंने दस पॉइंट्स अपने हिसाब से बना के तोड़ मरोड़ के लिखे हैं। या आप पढ़ोगे ना तो आपको पता चलेगा, जो भी जब भी सजेस्टेड आंसर आएगा उससे आप कंपेयर करना। मुश्किल से, मतलब मुझे नहीं पता कितने पॉइंट्स मैच होंगे क्योंकि मेरे को आइडिया नहीं, लेकिन हाँ मैंने लिखा बहुत सारा था इसमें, आप अगर आप देख सकते हो तो रेलेवेंट रूल्स एंड रेगुलेशन होना चाहिए, कंक्लूजन्स अप्रोप्रिएट सर्कमस्टेंसेस के हिसाब से होने चाहिए, सफिशिएंट अप्रोप्रिएट एविडेंस होना चाहिए, मतलब जनरल पॉइंट्स होते हैं जो हमने पूरी ऑडिट में पढ़ा है वो सब मैंने इसमें उतार दिया।
ओपिनियन अप्रोप्रिएट होना चाहिए, मैंने पहले भी लिखा, वापस से ये लिख दिया इसलिए उसने काट दिया। प्रोसेस अश्योरेंस होना चाहिए, इफेक्टिवनेस, इंटरनल कंट्रोल होनी चाहिए, सब मैंने जो, और ये एक बात समझ लेना, जो आप अंडरलाइन करोगे ना वही आपका एग्जामिनर पढ़ेगा, बाकी और कुछ नहीं पढ़ने वाला वो। क्योंकि अगर मैं भी अभी पढ़ रहा हूँ तो मैं भी सिर्फ अंडरलाइन की हुई चीज़ें ही पढ़ रहा हूँ, तो आपको अंडरलाइन भी वो चीज़ें करनी है जो आपको पता चलेगा कि एग्जामिनर ने अगर वो चीज़ें देख ली तो आपको मार्क्स दे देगा। So basically this review processes compliance होनी चाहिए, appropriateness, client acceptance, continuous procedure की होनी चाहिए, मतलब जो भी, ये तो कोई रेलिवेंट भी नहीं है फिर भी मैंने लिख दिया। रेलेवेंट टेक्निकल लॉज कंप्लाई होनी चाहिए, मिसस्टेटमेंट्स इन एसेट्स वो देखनी चाहिए, क्वालिटी कंट्रोल प्रोसेस, मतलब जो भी ethical and other laws and regulation and accounting policies. And by God grace उसमें उसने मुझे पांच में से तीन मार्क दिए। जिस क्वेश्चन का मुझे अता पता ही नहीं था उस क्वेश्चन में उसने उस पांच में से मुझे तीन मार्क दे दिए guys. So this is the power of writing anything that is relevant to that topic. तो कोई भी क्वेश्चन छोड़ना नहीं है, अगर कुछ भी नहीं आ रहा, अगर आपके पास टाइम बच रहा है तो आपको उस क्वेश्चन में कुछ ना कुछ तो लिख ही देना है। This is the pure example of that कि अगर कोई क्वेश्चन नहीं आता है तो उसको कैसे अप्रोच करना है। ऐसा जैसा होता है कि हमको लग रहा है अच्छा ये आंसर होगा, लेकिन हम श्योर नहीं है कि वो आंसर होगा कि नहीं होगा। अब इसमें ऐसा ही क्वेश्चन था थ्री बी का, इसमें उन्होंने पूछा था एन बी एफ सी के ऑडिट के बारे में, नहीं एन बी एफ सी के इंड एएस के बारे में कि इंड एएस जब हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाते हैं एन बी एफ सी का तो उसमें हमें क्या चीजें दिमाग में रखनी चाहिए। सो now अगर आप बुक में देखोगे ना तो आपको ऐसा बुक में कहीं कुछ भी नहीं मिलेगा एन बी एफ सी के बारे में कि एन बी एफ सी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में एज पर इंड एएस क्या क्या चीजें होनी चाहिए। बट एक टॉपिक है जिसमें उन्होंने पूछा है कि भाई एन बी एफ सी और बाकी कंपनीज के इंड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में क्या डिफरेंस होता है, तो वो छह पॉइंट्स है कुछ। तो अब मेरे को वो था कि यार अगर इसमें लिख, मतलब वैसे तो मैं ये क्वेश्चन सिलेक्ट नहीं करता, लेकिन मेरे को ऐसा लग रहा था अच्छा उसमें वो छह पॉइंट्स हम लिख सकते हैं। प्लस एक और अगर आप चीज देखोगे तो एक हमारे कंपनी ऑडिट में शायद कोई तो एक चैप्टर के लास्ट में हमें कुछ कुछ पॉइंट्स दिए हुए, matters to be considered by preparation of balance sheet, P and L, वो वाले पॉइंट्स है। तो मैंने क्या किया, मैं मैं अब ये दो पॉइंट मुझे रेलेवेंट लग रहे थे कि हाँ कुछ हो सकता है, मतलब अगर या, या तो ये क्वेश्चन मेरे को आता ही नहीं है, वो तो ऑब्वियस है कि मुझे पता ही नहीं कि भाई पॉइंट्स टू बी कंसिडर्ड क्या है एन बी एफ सी में, लेकिन ये दो पॉइंट्स मुझे आते थे तो मैंने क्या किया, ये दोनों पॉइंट्स लिख दिए। दोनों के जितने भी पॉइंट्स मुझे आते थे मैंने सारे लिख दिए। सारे पहला मैंने सारे एन बी एफ सी के पॉइंट्स लिखे कि एन बी एफ सी लिक्विडिटी pattern में अपने बैलेंस शीट को शो कर सकती है, other income and expenses material तभी होंगे जब वन परसेंट होगा टोटल इनकम का, एल एल पीज के जो भी उनके पास एन बी एफ सी डायरेक्टर्स के ट्रेड रिसीवेबल उनको डिस्क्लोज सेपरेटली करना चाहिए, क्रेडिट रिस्क इंक्रीज सिग्निफिकेंटली है कि नहीं वो बताना है। ये सब ये एन बी एफ सी के डिफरेंस वाले पॉइंट्स थे। These were not the points for to be considered for N B F C financial statements, लेकिन फॉर्चुनेटली यही वो पॉइंट्स थे जो इस क्वेश्चन के आंसर थे। सो, ऐसा भी हो सकता है कि आपको लगे अच्छा ये आंसर है कि नहीं है, और आपको दो तीन आंसर लग सकते हैं। मैंने सारे ये अब ये वाला यहाँ से जो पूरा पॉइंट है ये पूरा उसके ऊपर है, matters to be considered for preparation of balance sheet. उसके जो भी पॉइंट्स मुझे याद थे मैंने लिख दिए। वो लेस देन हंड्रेड करोड़ हो तो क्या राउंडिंग ऑफ करना है, मोर हंड्रेड और मोर करोड़ मोर हो तो क्या करना चाहिए। फिर टीयर वन टीयर का ये तो पता नहीं टाइप बस लिख दिया मैंने, टीयर वन रेशियो दिखाओ, टीयर टू, ये एन बी एफ सी रिलेटेड था कि भाई एन बी एफ सी में क्या क्या डिस्क्लोजर्स होते हैं। तो उसमें मुझे फॉर्चुनेटली पाँच में से पाँच मार्क दिए इन्होंने, five out of five. So yes, अगर आपको लग रहा है कि हाँ कुछ ऊपर नीचे है, आपके हिसाब से ये आंसर होना चाहिए तो लिख दो, और ज़्यादा ही लिख दो। कम लिखने से कोई कभी कोई दिक्कत नहीं आएगी, ये आप ध्यान रखना है कि कम लिखने से कोई दिक्कत नहीं आएगी, ज़्यादा लिखोगे तो अच्छा है।
सॉरी ज़्यादा लिखने से कोई दिक्कत नहीं आएगी, मैंने उल्टा बोल दिया, ज़्यादा लिखने से कोई दिक्कत नहीं आएगी। कम लिखोगे तो ज़्यादा तो रिस्की है, ज़्यादा से ज़्यादा लिखो, भले आपको दो आंसर आ रहे हैं तो दोनों आंसर एक ही साथ लिख दो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन अगर आपका एक भी राइट होगा तो वो राइट करके आपको पूरे मार्क्स देगा, ऐसा नहीं कि आपने ज़्यादा लिख दिया तो उसके मार्क्स काटेगा वो, ऐसा नहीं किया जैसा आपने देख सकते हो अभी इधर भी। तो पाँच में से पाँच ही दिए उसने मुझे।
तो ये था पूरा मेरा Certified Copies का जो ओवरव्यू एनालिसिस होता है वो मैंने आपको प्रोवाइड कर दिया। मेरे हर एक सर्टिफाइड हर एक सब्जेक्ट की कॉपीज में जा जाके मुझे जो भी चीजें लगी जो आपको बताने लायक थी वो मैंने बता दिया आपको। हर एक सब्जेक्ट का जो एनालिसिस है वो मेरे ख्याल से सजेस्टेड आंसर के बाद आए तो ज्यादा बेटर रहेगा, ताकि मैं आपको सजेस्टेड आंसर से कंपेयर करके बता सकूं कि भाई हाँ मैंने यहाँ गलती कर दी थी, यहाँ मैंने सही कर दिया फिर भी मार्क्स नहीं दिए, यहाँ गलत कर दिया फिर भी मार्क्स नहीं दिए। So this was everything about certified copy. उसमें उसमें मैं आपको मार्किंग स्कीम भी बता दूंगा, अच्छा ICAI ने यहाँ मार्क दिए यहाँ नहीं दिए, ऐसे देता है, हर एक स्टेप पे ऐसे मार्क्स दिए। तो उसमें मेरे ख्याल से सजेस्टेड आंसर आने के बाद ही ज्यादा क्लैरिटी मिल पाएगी। तो एक बार मैंने Certified Copies आपको पहुंचाने के लिए मैंने ये वीडियो बनाई है। इसमें आप लिंक डिस्क्रिप्शन लिंक में जाओगे आपको लास्ट लास्ट में Certified Copies का लिंक मिलेगा, जाओ तोड़ दो उस लिंक को, देखो मैंने कैसे प्रेजेंट किया। मैं आ, मैं वैसा नहीं बोलूंगा I endorse that presentation कि आपको वैसा ही प्रेजेंट करना चाहिए, बट यस मैंने बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा कर दिया, उसकी वजह से भी मुझे लग रहा है कि एग्जामिनर पागल हो गया होगा और उसने मार्क्स काटे होंगे। I am pretty sure about it, क्योंकि मेरे हिसाब से मैंने Quality में थोड़ा इतना भी कॉम्प्रोमाइज नहीं किया था जितने मेरे मार्क्स कम आए हैं। बट यस आपको उस लेवल का नहीं लेकिन उससे एक कम लेवल का प्रेजेंटेशन आपको करना ही पड़ेगा, आपको एग्जामिनर को खुला खुला दिखाना ही पड़ेगा। And that's the thing. Certified copies का लिंक मैंने है डिस्क्रिप्शन में, देख लो आप। और कुछ अगर और कोई स्पेसिफिक डाउट हो आपको Certified Copies के लिए या फिर आपको और कुछ जानना हो Certified Copies के बारे में, आप तो कमेंट में डाल देना, ताकि जब मैं सब्जेक्ट वाइज Certified Copies निकालूं तो मैं आपको बता सकूं उस पर्टिकुलर टॉपिक के बारे में। एंड यस, उम्मीद है आपको इस वीडियो में कुछ नया जानने को मिला होगा ICAI के चेकिंग सिस्टम के बारे में। आ, बस दुआ में याद रखना। Thank you, bye bye. इस वीडियो को जरूर शेयर करना अपने फ्रेंड्स के साथ, करोगे कर देना। Thank you.